यूटूब के लेटिस्ट वीडियोज, ब्रेक आउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ सेर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ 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 स्टॉक मार्केट ये लेटिस्ट न्यूज के लिए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन में ह साथ साथ आप टेलिग्राम पे स्टॉक बाजार और इसलो सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा उसे जोईन कर लें, नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है, आपके अपने चैनल स्टॉक्स बाजार में, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ब बहतरीन स्टॉक है, जैसे नवीन, फ्रोरिन हो गया, आर्ति इंडरस्टी हो गया, लेकिन इन सब स्टॉक से जाता बहतरीन जो स्टॉक हमें लगता है, उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, वो स्टॉक आपको है, अगर अलकाई एमिन्स के बात करें, तो यहाँ पर इस तरह से सेल्स ग्रो किया है, अगर कापनी के प्रोड़क्ट की बात करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, एलिफेटिक एमिन्स बनाती है, एथाईल एमिन्स बनाती है, और यहाँ पर दूसरा जो भर्टिकल है, एमाइन डेरिवेटिवस बनाती है, कॉंटेक्ट मैनफेक् इस तरह से कंपनी का जो पूर्फोलियो रेंज है, वो काफी डैवर्सिफाइड है, अगर इसके पूर्फोलियो रेंज की बात करें, तो हंडेर प्लस बनाती है, और यह सारे प्रोड़क्ट मुख रूप से बिस्ट होता है, एलिफेटिक एमिन्स पे, जो इसमें यह इसप्लेसमेंट होता है, अधर-धर रेडिकल से होता है, जैसे 민्थाइल होोगा, इसमें तो अलग अलग तरह के प्रोड़क्ट बनते हैं, तो यह प्रोड़क्ट तयार करती है यह कंपनी, और यह कंपनी समझेए कि यहां से वर्लड़ वाइड लीडर है, जबकि इसका जो वह प्लाइबर है वह सिर्फ लोकेटन है कुछ ही रिजन्स मिःदि यहां हम नीचे चलते हैं यहां फू नीकाँक्र फूने करती है को जब कशी नेंफॆंग करती है इतने अच्छा एक्स्तेयन्स बिए अपने लिडीयेत्स है और साथ ही साथ यह company जो है लगातार अपने expansion पे ध्यान दे रही है आप देखे 30 से 40% capacity expansion पे ध्यान दे रही है company और जैसे ही expansion भी complete होता है तो 300 से 350 क्रोर का जो company का revenue है वो increase हो जाएगा इस तरह से लगातार expansion पे यह company काम कर रही है अब बात करें alkyl amines chemical जो है इसके market cap का 23,000 क्रोर का market cap है rent price 4,623 रूपेज का है और अगर बात करें dividend yield का 0.22% का dividend yield है और return on capital implied 55.8% देखे 55.8 इतना solid return on capital implied है इससे बहतर return on capital implied साथ आपको कहीं कहीं मिलेगा और यहाँ पर देखें return on equity 44.6% सिर्फ यह आपको return on capital and return equity नहीं दे रहा है share price पे भी growth काफी जवरदस दिया है देखें market cap 10 साल पहले मात्र 84 क्रोर का था 84 क्रोर से direct company 23,000 क्रोर का market cap हो चुका है कितना ज़्यादा growth यह भी खाया है पिछले 10 साल में यह आप सूच के ही दंग रहा जाएंगे इतना बरा multi bag return अगर बात करें date to equity का उपर जो date है वो बहुत ही मामली है लगवग date free company है 0.06 का date to equity है तो काफी कम date to equity है और वही बात करें promoters holding का 74% का promoters holding है मतलब जो maximum होता है उसके लगवग है 75% maximum promoters का holding हो सकता है किसी भी company में अपनी share की बात करें तो 0 है कोई share भी प्लेज नहीं है और वहीं बात करें company के ऊपर total जो date है क्योंकि date तो negligible है 47 क्रोर का मातल डेट है जबकि reserve 782 क्रोर का reserve है कमपनी को पास net profit 259 क्रोर का net annual profit है और यहाँ पर company का profit growth को देखेंगे तो profit growth भी काफी solid है 2010 में मातल 10 क्रोर का profit था 2011 में भी कोई increase नहीं हुआ लेकिन यहाँ पर देखें 2012 से profit में काफी जबरदस्त increase और अभी होचका है 295 क्रोर का profit और sales की बात करें तो 2010 में था 214 क्रोर का 2011 में भी sales increase हुआ लगातार सेंसेजम के रिज़ हुआ और 2021 में होचका है 1242 क्रोर का sales इस तरह से company का sales और profit दो जंप हुआ है तो काफी बेहतरिन company है ऐसे हैं company के साथ आपको ज़रूर invest करना चाहिए अगर sales growth की बात करें तो देखें पिछले 10 साल में 18% का compound sales growth है profit growth की बाद 40% का है और price का CGR देखें 74 का 74% का CGR से price का growth हुआ है return on equity की बाद 33% का return on equity है तो काफी बेहतरिन है हर parameters पे ये company काफी solid है अगर analysis की बात करें तो देखें कि company में कोई भी cons नहीं है एक मात्रह की book value से 29 times पे है 30 times के अपक्रोक्स तो 30 times पे trade करेगा ही जब इतने solid stock है तो वो 30 times पे ही मिलेगा आपको book value से company में अगर प्रोज की बात करें तेखें सारे positive बात है जो है इस company में है company debt को reduced का है company almost debt free है company good quarter profit दिया है company profit growth भी 42 का CGR है 5 years में company का return on equity है वो उसका भी CGR 40 का है company का dividend paid out भी लगभग 19% का है company का जो sales growth है वो भी लगभग 22% कर रहा है अब इससे बहतर कोई company आपको क्या चाहिए अब वही balance sheet की बात करें देखें balance sheet भी काफी जबरदस्त है share capital 10 क्रोड का है मातर company पास result की बात करें 59 क्रोड था 2010 में बढ़ते हुए हो गया है 782 क्रोड का देखें इतना जबरदस्त company का result पढ़ा है और बात करें company के पास debt का तो देखें company का debt धीरे धीरे improve हुआ है मतलब company अपने debt को अपने कर्ज को लगातार कम किया है जो borrowing होता है कर्ज होता है 48 क्रोड का मातर भी कर्ज बचा है जो की कुछ नहीं company जब चाहे इतना पे कर सकती है cash flow की बात करें तो देखें operating activity से cash flow सबसे important होता है जो की लगातार positive रहा है कभी भी negative आपको देखने नहीं मिलेगा और net cash flow की बात करें company का net cash flow भी अभी पिछले 5 साल में लगातार सांदार रूप से positive रहा है cash flow भी company अपना इंप्रूब किया है और बात करें return on capital employer ये तो काफी बहते ने 56% debitter's date company का debitter's date भी इंप्रूब हो है देखिए यहाँ पर 70 के आसपास था 5.67 है थी यह भी इंप्रूब है invented turnover company का sales का efficiency है वो भी काफी इंप्रूब है 5.67 का तो sales का जो efficiency है यह भी काफी जब और दस्त है अगर हम बात करें investor का तो promotors का जो यहाँ पर holding है वो है 74% और लगातार constant रूप से बना हुआ है इसमें 1% मात्र तो इस stock यह ऐसा बहतरीन stock है जिसमें FIJ holding आपको कम देखने मिला यह पहला ऐस stock है जिसमें public का holding देखिए अतनी बहतरीन stock में 23% है और रहना भी चाहिए ऐसे बहतरीन stock में जब हम public रोग रहते हैं तभी हमें अच्छा अच्छा खासा यहां से return मिलेगा और डियाइज का स्टेक देखिए 1% के आसपास है तो यहां पर public ने अच्छा खासा यहां पर अपना पैसेंस दिखाया और अच्छा खासा यहां से return प्राप्त किया है और पिछले साल भी मैंने यह स्टाक आपको recommend किया था और वहां से यह स्टाक काफी growth भी दिखाया साथी company ने अपने स्टाक को split भी किया वो भी आपको फायता मिला होगा अगर आपने पिछले साल हमारे वीडियो को देख करके अगर अब बात करते हैं इसके चार्ट का था देखे चार्ट भी काफी solid है देखे चार्ट पे तो यह स्टाक काफी बार यहां पर भी breakout दिया अगर हम अप्रील में बात करें फिर यहां पर breakout दिया यह range बना करके यह range बनाता है company वहां पर breakout देता है तो फिर आपको कभी भी डेली चार्ट पर ये range बनाता हुआ दिखे और वहाँ पर breakout देता है तो आपको buy करना है देखिए अभी buy नहीं करनी चाहिए हो सकता है यहां से यह stock अपने breakout का जो label है वह है 3975 रूपीज उसको retest करें अगर यहां पर retest करके यहां पर फिर से bounce back करता है तो वहाँ पर buy कर सकते हैं या तो फिर से कोई range बनाता है range के breakout पर buy किजिए या किसी भी गिरावट में आप SIP कर सकते हैं SIP किसी भी गिरावट में होता है जिसे यहां पर range बनाया आप यहां पर अपने नीचले लेवल पर यह stock जब भी आया आप दो तीने stock इसमें buy कर सकते हैं इस तरह से SIP कर सकते हैं लगाता है अब बात करें इसके long term chart का देखिए यह तो daily chart था shorter में आपको किस level पर इसमें entry ल सले तो उस stock में काफी जादा जोरदार गिरावट भी देखने मिलता है लेकिन दोस्तों chemical sector के stock में आपको गिरावट तभी देखने मिलेगा जब chemical sector पे कोई न कोई issue आता है issue को आएगा जैसे हमारे environment का कोई दिक्कत हो गया जैसे pollution problem आ गया तो वहाँ पर इस chemical sector की company को problem उत्पन हो सकता है तो जब भी देखिएगा environment से related कोई भी issue आता है chemical company के लिए तो वहाँ से निश्चित रूप से आप stock को exit कर दिजिएगा चाहे आप profit भी रहिए या loss में रहिए तो chart company का काफी solid है long term का chart तो आपने देखे लिया कितना solid है इतना solid है कि आप इसमें कभी भी गिरावट में invest कर सकते हैं किसी भी गिरावट में invest है लेकिन आपको मैंने ये भी बता दिया कि इस तरह के chart काफी dangerous होते हैं लेकिन इस company में तब तक कोई भी आपकी investment पे risk नहीं हो और इस वीडियो को like और share जरूर किजेगा ताकि इस तरह के informative वीडियो आपके लिए हम बनाते रहें